मधुबनी में पहली बार मेजर जनरल का दोरा 14 मई से लक्षमीश्वर अकेडमी सरिसव पाही परिसर में 34 बिहार बटालियन NCC के द्वारा एक ग्रूप कैम्प का आयोजन किया जा रहा है जो वार्शिक प्रशिक्षन शिविर के साथ ही थलसेना चयन शिविर भी है दस दिवसिय इस शिविर में कैड़ेट को ड्रिल, फायरिंग, मैप रीडिंग, फायर फायटिंग, आदी विभिन प्रशिक्षन दिये जा रहे है इस कैम्प में बिहार जार्खंड के निदेशा लेके मेजर जनरल इंद्रबालन, रूप कमांडर ब्रिगेडियर राजेश नेगी ने कैम्प में कैड़ेट से मुलाकात कर उन्हें सम्बोधित किया इस अफसर पर सूबेदार मेजर वाय बीथापा के साथ 8 जेसियो, 17 हैनसियो, एवं मधुबनी के डॉक्टर संतोष कुमार सहिद 11 हैनो उपस्थित थे मेजर जनरल इंद्रबालन के पहुचते ही कैम्प कमांडेंट लेटिनेंट करनल प्रभाकरन उन्हें क्वाटर गार्ड की ओर लेकर गए और उनकी सलामी के बाद क्वाटर गार्ड से मंच पर गए, जहां उनका परिचे कैंप कमांडेंट लेटिनेंट करनल प्रभाकरन ने सभी कैडेट से एवं अफसर के साथ कराया उसके बाद ADG ने कैडेटों को संबोधित किया और उन्हें सेना के प्रशिक्षंग की और प्रोचसाहित किया मधुबनी से मुहमद करीमुला की रिपोर्ट